नमस्कार, हमारे खास कार्यक्रम Charcha main आपका स्वागत है। मैं हूं aditya shrivastava. Charcha main आज बात होगी sanskrit भाषा की। sanskrit यानी सर्वश्रेष्ठ, sanskrit यानी संस्कृति, sanskrit वो जो कुटुंब का दर्जा देती है पूरे ब्रह्मांड को, sanskrit भाषा वो जो सबको एक रखती है। लेकिन सबको एक रखने वाली भाषा से क्यों लोग दूर हो रहे हैं, वो भाषा क्यों पीछे रह रही है, इस पर बातचीत हमारे साथ एक खास मेहमान है, आपको उनसे तारुफ कराते हैं। हमारे साथ ब्रजकिशोर कुठियाला जी हैं, आप कुलपति हैं माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता विश्वविद्यालय के, और हाल ही में माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता विश्वविद्यालय ने अतुल्य भारतम नाम से एक sanskrit मैगजीन लॉन्च की है, जो जिसमें खबरें हैं, sanskrit में खबरें हैं, और इस पर बातचीत के लिए हमारे साथ कुठियाला जी हैं।
जी नमस्कार।
कुठियाला जी, स्वागत है आपका हमारे इस खास कार्यक्रम में।
जी नमस्कार, धन्यवाद।
अतुल्य भारतम एक बड़ी अच्छी पहल माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता ने की है, क्या इसके पीछे, पीछे मकसद था और क्या ये आइडिया कैसे आया?
देखिए, पत्रकारिता में अपनी अपनी भाषाओं में बहुत सारे समाचार पत्र, पत्रिकाएँ और टेलीविज़न के भी काम चल रहे हैं, परंतु जो विश्व में सबसे अच्छी भाषा, आपने शब्दावली प्रयोग की, सर्वश्रेष्ठ भाषा, सब सर्वश्रेष्ठ भाषा जो हर दृष्टि से है, उसमें पत्रकारिता थोड़ी पीछे थी।
जी। हम्म। जी। हम्म। जी।
आ, कुछ दैनिक समाचार पत्र चले फिर बंद हो गए, कुछ साप्ताहिक और मासिक पत्रिकाएँ चली और बंद हो गई।
हम्म।
तो माखनलाल विश्वविद्यालय में ऐसा अनुभव किया गया कि आ, sanskrit को पढ़ने वालों के लिए समाचार और समीक्षा sanskrit में ही मिले, और एक, एक उद्देश्य तो ये रहा, और दूसरा उद्देश्य ये रहा कि sanskrit भी समाचारों की भाषा बने।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इन दोनों उद्देश्यों से ये अतुल्य भारतम नाम की एक पत्रिका, ये समझने वाली बात है कि ये समाचारों की पत्रिका है, ये केवल मात्र संस्कृति या sanskrit से संबंधित विषयों की पत्रिका नहीं है।
हाँ। हम्म।
इसमें एक महीने के पूरे समाचार पत्रों की, समाचारों की व्याख्या और उनका विश्लेषण और विशेषज्ञों द्वारा किया जाता है।
जी। तो यानी कुठियाला जी, अब हम मानते हैं, आप मानते हैं कि वक्त आ चला है कि मीडिया को भी अब sanskrit पे काम करने की ज़रूरत है। हालांकि पत्रकारिता विश्वविद्यालय ने एक कदम आगे बढ़ाया है इस ओर। अभी तक हम देखते हैं कि sanskrit का जो खबरों को लेकर अगर बात की जाए तो doordarshan पर एक sanskrit का हम समाचार बुलेटिन देखते हैं, उसके अलावा अखबार बहुत कम हमें मिलते हैं sanskrit को लेकर। आप मानते हैं कि ज़रूरत है मीडिया को भी इसमें आगे बढ़ने की?
देखिए, सबसे पहली जो पहल की वो तो doordarshan ने की sanskrit में समाचार पत्रों का, और आकाशवाणी में भी समाज sanskrit में समाचार बुलेटिन आते हैं।
जी। जी।
परंतु जो मुद्रित माध्यमों में जो पत्रकारिता थी वो संस्कृत में लगभग शून्य थी।
जी।
प्रयास बहुत हुए, बहुत लोगों ने प्रयास किए, परंतु वो बहुत दिन चले नहीं।
हम्म।
इसलिए हमारा प्रयास है कि हमारे आठ अंक तो निकल चुके हैं अतुल्य भारतम के, और हमारा प्रयास ये है कि जो व्यक्ति संस्कृत में पढ़ना चाहता है उसको ये सामग्री उपलब्ध हो, जो संस्कृत सीखना चाहता है उसके लिए भी सामग्री उपलब्ध हो, और इस प्रकार से ये कार्य चलता रहेगा।
जी। जी।
और संस्कृत को जो आम व्यक्ति की भाषा बनना चाहिए वो शायद कार्य इसके माध्यम से हम कुछ कदम आगे बढ़ा सकने में सफल होंगे।
जी। तो क्या माने कि जिस तरह से हिंदी पत्रकारिता की बात होती है, अंग्रेजी पत्रकारिता की बात होती है, अब धीरे-धीरे जरूरी हो गया है हमें कि संस्कृत पत्रकारिता की तरफ भी हम आगे बढ़ें?
देखिए, पत्रकारिता का मूल सिद्धांत तो अभिव्यक्ति है, और अगर भाषाओं की दृष्टि से देखा जाए तो सबसे सशक्त भाषा, दुनिया की सबसे सशक्त भाषा अभिव्यक्ति के लिए संस्कृत है, जिसमें शब्दों की संख्या, नए शब्दों को गढ़ने का, गढ़ने की एक टेक्नोलॉजी वो सर, सबसे अधिक संस्कृत में है।
जी। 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 हाँ। हाँ।
इसलिए आधुनिक काल के लिए भी संस्कृत भाषा जो है वो सबसे अधिक संचार और संवाद की भाषा बन सकती है, ऐसा सभी विद्वानों का मानना है।
हम्म। नासा ने भी कहा है कि सबसे आसान संस्कृत संचार की भाषा संस्कृत है।
देखिए, नासा ने तो यहाँ तक कहा कि 2022 में जो कंप्यूटर बनेगा उसका आधार ही संस्कृत होगा।
जी। हाँ।
उसका जो विज्ञान है, उसकी जो टेक्नोलॉजी है, वो संस्कृत के स्वरों और व्यंजनों के आधार पर होगी, संस्कृत के व्याकरण के आधार पर होगी।
जी। हाँ। हाँ।
तो हम शेष विश्व समझ रहा है तो बेहतर होगा कि हम लोग भी समझे संस्कृत की महत्व।
समझना होगा बिल्कुल।
हाँ।
लेकिन कुठियाला जी, अगर बात करें हम अध्ययन की, विश्वविद्यालयों की अगर बात करें तो एक रिसर्च मैं पढ़ रहा था, उसमें मैंने देखा कि 40 देशों के करीब 200 से ज़्यादा विश्वविद्यालय संस्थान ऐसे हैं जहां संस्कृत पढ़ाई जा रही है।
हम्म हम्म हम्म।
भारत के बाद जर्मनी एक ऐसा देश है जहां पर सबसे ज़्यादा संस्कृत के संस्थान हैं। ऐसे में भारत तो अपनी पहल कर, विदेशों में तो सारी चीज़ें चली, लेकिन भारत में आपको लगता है कि जो विश्वविद्यालय हैं उनमें और संस्कृत को लेकर अब काम होने की ज़रूरत है, क्योंकि जिस तरह की संस्कृत भाषा थोड़ी पीछे जा, जाती जा रही है?
देखिए, इसमें तो कोई दो मत है ही नहीं कि संस्कृत को प्रोत्साहन देना चाहिए, क्योंकि एक कारण और भी है कि कम से कम पाँच हज़ार वर्ष पूर्व जो एक ज्ञान परंपरा की रचना हुई और वो विभिन्न ग्रंथों के रूप में आज उपलब्ध है।
जी। हम्म। हाँ। हम्म।
उस ज्ञान परंपरा की अगर हमको चाबी चाहिए, उसको खोलना है, उसको समझना है, तो संस्कृत का ज्ञान होना, अच्छी संस्कृत का, अच्छे स्तर की संस्कृत का ज्ञान होना अनिवार्य है।
हम्म। हम्म। हाँ। जरूरी है। हाँ।
ये इसलिए ये हम लोगों के, हमारे देश के हित में है, ये पूरी मानवता के हित में है कि उस छुपे हुए ज्ञान को फिर से उजागर करने के लिए हमें संस्कृत अधिक से अधिक लोगों को सिखाएं, अच्छी से अच्छी संस्कृत सीखें और फिर उन उन ज्ञान परंपराओं को निकाल कर और फिर संस्कृत में और अन्य भाषाओं में शेष विश्व के सामने प्रस्तुत करें।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ, अतुल्य भारतम जो मैं पत्रिका देख रहा हूँ, इसका आप बता रहे हैं आठ संस्करण निकल चुके हैं इसके।
जी। जी जी जी।
क्या किन बातों को आपने फोकस रखा इस पूरी पत्रिका में, और खासतौर से विद्यार्थियों के लिहाज से अगर बात की जाए तो?
देखिए, ये पत्रकारिता का एक उदाहरण हम प्रस्तुत करने वाले हैं।
हम्म।
इसमें एक कवर स्टोरी होगी जो समसामयिकी होगी।
हम्म।
पांच राज्यों से इसमें खबरें होंगी, पांच किन्हीं पांच राज्यों से हर हर मास एक पांच राज्यों की खबरें होंगी।
हाँ।
इसके साथ साथ कुछ स्थायी स्तंभ होंगे, जैसे अध्यात्म पर एक स्थायी स्तंभ होगा।
हाँ। हम्म।
और सबसे अच्छी बात जो इसमें हमने प्रारंभ की है, जिसमें हमें संस्कृत के विद्वानों का बड़ा योगदान प्राप्त हुआ है, वो ये है कि इसमें संस्कृत सीखने का एक पाठ है।
हम्म। हाँ।
हर मास संस्कृत सीखने का एक पाठ रहता है और एक साधारण व्यक्ति भी उसको उसका उपयोग करके, उसको पढ़ पढ़ के और अभ्यास करके संस्कृत बोलना और लिखना सीख सकता है और धीरे धीरे उसको प्राचीन ग्रंथों को पढ़ने की भी उसमें क्षमता उत्पन्न हो जाएगी।
हम्म। हाँ। हाँ। तो क्या विद्यार्थियों के लिए भी है कि वो भी चाहें तो अगर संस्कृत वो जानते हैं, समझते हैं, तो खबरों, उनकी खबरें भी इसमें प्रकाशित हो सकती हैं?
विद्यार्थियों को हम धीरे धीरे प्रोत्साहित कर रहे हैं। देखिए, इसमें एक चीज़ और ध्यान देने वाली बात है कि इसका जो मूल जो विषय वस्तु बनती है वो संस्कृत में नहीं बनती।
हम्म।
हमारा प्रयास ये है कि हर विषय के विशेषज्ञ अपनी अपनी भाषा में इसमें लिखें।
हम्म।
अगर संस्कृत में लिख सकते हैं तो ठीक है, अन्यथा वो अपनी भाषा में लिखें और उसको हम संस्कृत में अनुवाद करके इसमें प्रस्तुत करते हैं।
हाँ। हाँ।
तो अगर आपको कोई विद्वान मान लीजिए डीमोनेटाइजेशन पे लिखता है तो उसको आवश्यक नहीं है संस्कृत आती हो, वो इंग्लिश या हिंदी या बंगला में लिखता है, हम उसको संस्कृत में अनुवाद करके और संस्कृत के पाठकों को प्रस्तुत कर रहे हैं।
जी। हम्म। हम्म। अभिव्यक्ति उसकी होनी चाहिए, अभिव्यक्ति वो करे, दिखाए अपने जो वो करना चाहता है, दिखाना चाहता है, वो अपने शब्दों के माध्यम से वो करे।
हाँ, विषय का सर्वश्रेष्ठ व्यक्ति जो है वो लिखे और उसको संस्कृत में पढ़ने वाला प्राप्त करे।
हम्म। प्राप्त करे। हाँ। कुठियाला जी, आप शिक्षाविद भी हैं, प-, कुलपति हैं। शिक्षा के क्षेत्र में अगर हम बात करें, क्योंकि स्कूली शिक्षा में हमने देखा है कि अ, क-, कई बार आठवीं कक्षा, कक्षा तक इसको ऑप्शनल कर दिया गया है सं-, संस्कृत के सब्जेक्ट को, और लोग, अ, उससे बचने के लिए या तो हिंदी लेते हैं या किसी और सब्जेक्ट में जाते हैं। क्या आपको लगता है कि वक्त ये भी है कि स्कूली शिक्षा में अब बच्चों को संस्कृत को एक कंपलसरी सब्जेक्ट कर देना चाहिए?
देखिए, किसी शब्द विषय को अनिवार्य करना, उसके कारण से वो प्रचलित हो, ये सिद्धांत मुझे लगता है कि बहुत अच्छा नहीं है।
हाँ। हाँ। अच्छा।
अगर हम संस्कृत की उपयोगिता की बात करें, हर हम समाज में इस बा, इस भाव को उत्पन्न करें कि संस्कृत के जान लेने से आपको ये ये आपको उपयोग होने वाला है, ये ये लाभ होने वाले हैं, तो संस्कृत अपने दम पर आगे बढ़ेगी।
हम्म। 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 हाँ। हम्म। हाँ।
संस्कृत को किसी सहारे की आवश्यकता हो, अनिवार्य करने की सहारे की आवश्यकता हो, वो संस्कृत ऐसी भाषा नहीं है, ऐसी सक्षम भाषा है, ऐसी प्रसिद्ध भाषा है, ऐसी वैज्ञानिक भाषा है और अपने आप से चलेगी।
हाँ।
थोड़ा सा एक बार प्रयास करने की आवश्यकता है।
प्रयास करने की जरूरत है। बिल्कुल कुठियाला जी, एक महत्वपूर्ण बात आपने की। फिलहाल वक्त एक छोटे से ब्रेक का हमारे लिए हो रहा है। ब्रेक के बाद लौटेंगे तो बात होगी madhyapradesh में sanskrit को लेकर किस तरीके से काम किया जा रहा है और madhyapradesh और देश में जो sanskrit संस्थान है वो किस तरीके से sanskrit को आगे बढ़ाने के लिए काम कर रहे हैं। जल्द लौटते हैं, आप बने रहिए हमारे साथ।
हेलो यंग मैन, बाहर बोर्ड नहीं देखा क्या? ओए, ये पेंशनर क्लब है।
जी, मैंने भी पेंशन का प्रावधान किया है। मैंने एलआईसी की जीवन अक्षय सिक्स में निवेश किया है। यह है single premium immediate annuity plan जिसमें पेंशन भुगतान के दस ऑप्शंस हैं। और हाँ, चेक एंड मेट।
एलआईसी का Jeevan Akshay six, pay once, enjoy forever.
हमारी खुशहाली हमारी जिम्मेदारी होती है। अब ये जिम्मेदारी निभाएं कैसे? एक प्लान बनाते हैं। प्लान ऐसा बनाते हैं जहां सपने सिर्फ सजते नहीं, सच हो जाते हैं। परिवार को अपना बोझ नहीं, अपनी ताकत बनाते हैं। सही उम्र पे शादी, सोच समझ कर बच्चे, एक खुशहाल परिवार बनाते हैं। जिम्मेदारी निभाइए, प्लान बनाइए।
संडे ब्लॉकबस्टर में देखिए।
कभी ना कभी तो बच्चों को गाँव दिखाओगे ना?
कोई कहीं नहीं जा रहा है।
क्यों? प्लीज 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 देव। हर जगह पॉन्ड है, लेक है, पर उनमें कहीं पानी नहीं।
एक जगह है।
कहाँ?
जानना मना है।
मैं वहाँ अकेले जा सकती हूँ।
मुझे नहीं लगता अब उनका यहाँ रहना ठीक है।
तो इस गांव से बाहर जाना ही पड़ेगा।
रात्रि के बाद किसी को भी बाहर जाते हुए देखा?
अंधविश्वास ने इस गांव का बेड़ा गर्क कर रखा है।
सिर्फ ddnational पर। देश का
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। हम बात कर रहे हैं sanskrit कैसे बने जन जन की भाषा। हमारे साथ एक खास मेहमान इस वक्त और जुड़ गए हैं। हमारे साथ पी आर तिवारी जी हैं, आप निदेशक हैं महर्षि पतंजलि sanskrit संस्थान। आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं तिवारी जी। तिवारी जी, sanskrit को लेकर हम बात कर रहे हैं। कुठियाला जी से हमने बात की, उन्होंने बताया कि जिस तरह से माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता विश्वविद्यालय ने एक sanskrit में पत्र पत्रिका आठवां संस्करण उसका एक है अतुल्य भारतम से शुरुआत की। मैं अगर madhyapradesh के लिहाज से अगर बात करूं, महर्षि पतंजलि संस्थान की अगर बात करूं, तो madhyapradesh में sanskrit को बढ़ावा देने के लिए, sanskrit भाषा के लिए किस तरीके से काम हो रहा है?
मूल रूप से महर्षि पतंजलि sanskrit संस्थान एक madhyapradesh विधानसभा द्वारा अधिनियमित एक बोर्ड है जो कि कक्षा एक से बारह तक की जो स्कूली शिक्षा है sanskrit माध्यम में उसके लिए कार्य करता है और इसके लिए परीक्षाएं आयोजित करना, उनका सिलेबस तैयार करना, प्लस उनके साथ में जो विद्यार्थी उनमें अध्ययनरत हैं उनको किस प्रकार से और
हम्म। हम्म।
जिसे हम कहें कि आज के शिक्षा जगत में जो अंतिम चीज़ जो रहती है रोजगार परक, जो किस तरीके से उनको लिंकेज दिया जाए अलग-अलग उनके लिए, उसके लिए महर्षि पतंजलि संस्कृत संस्थान कार्य करता है।
हम्म। हम्म।
और वर्तमान में पूरे प्रदेश में लगभग 170 ऐसे विद्यालय हैं जो कि मध्य संस्कृत माध्यम में कक्षा 1 से 12 तक का अध्ययन कराते हैं।
हाँ।
उनकी परीक्षाएं होती हैं 10वीं 12वीं की, बोर्ड परीक्षाएं हैं, और इसको पूरे देश में इन परीक्षाओं को मान्यता प्राप्त है।
हाँ।
इनमें किसी में भी जाकर वो अपना सेवाएं प्राप्त कर सकता है।
ले सकते हैं। लेकिन तिवारी जी, कल राज्य स्तरीय एक सम्मेलन आपके यहाँ हुआ था, sanskrit को लेकर खासतौर से बात हुई थी, शिक्षा मंत्री वहां पर मौजूद थे, उन्होंने कहा था कि sanskrit को रोजगार की भाषा बनाने पर हम जोर दे रहे हैं। कैसे बनेगी sanskrit रोजगार की भाषा?
जो हमारे माननीय माननीय मंत्री स्कूल शिक्षा हैं वो हमारे महर्षि पतंजलि संस्कृत संस्थान के चेयरमैन, पदेन चेयरमैन भी होते हैं।
हम्म।
उन्होंने इस बार इस चीज़ को प्राथमिकता पर लिया है।
हम्म।
प्राथमिकता ये है कि जो हमारे संस्कृत में कुछ ऐसे पाठ्यक्रम शुरू किए जाएं जो रोजगार परक हों।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने इस बार ये घोषणा की थी कि वास्तुशास्त्र और ज्योतिष और पौरोहित्यम, इन तीनों पर डिप्लोमा पाठ्यक्रम एक वर्षीय प्रारंभ इस वर्ष से किया जा रहा है।
हम्म। हम्म।
इसकी इसकी सबसे अच्छी जो बात है, जैसे वास्तुशास्त्र है, तो जो विद्यार्थी आर्किटेक्चर में अपना करियर बनाना चाहते हैं उनके लिए वास्तुशास्त्र बहुत अधिक उपयोगी होगा, क्योंकि हम घूम फिर कर अब लौट कर अपने पुरानी जड़ों की ओर जा रहे हैं।
हम्म। जी। हाँ। हाँ।
क्योंकि हम ये पाते हैं कि हमारा नया जो स्ट्रक्चर्स हैं, जो भी घरों के, हमारे शहरों के, वो उतने अनुकूल नहीं है कि जिसमें व्यक्ति प्रकृति के साथ अपना तारतम्य स्थापित कर सके।
हाँ। जी बिल्कुल सही बात आपने बोली। लेकिन कुठियाला जी, बात जिस तरह से हम वापस अपने पुरानी जड़ों की तरफ जा रहे हैं, तिवारी जी बता रहे हैं, 15वीं शताब्दी के बाद हमने देखा कि अंग्रेजी को लोगों ने अपनाने की कोशिश की, अंग्रेजी की तरफ लोग ज़्यादा गए। फिर हम जब हिंदी की बात आती तो हिंदी के लिए भी हम काफ़ी चिंता करते हैं कि हिंदी हमारी मातृभाषा है, उसको भी हमें आगे बढ़ाना है। लेकिन ऐसे में जब sanskrit भी हमारे साथ होती है तो आपको लगता है कि अब वो वक्त है कि इन उस अंग्रेजी के दौर से के साथ साथ हमें अब sanskrit और हिंदी की तरफ भी आगे बढ़ने की ज़रूरत है? और जो एक माइंडसेट लोगों का बना हुआ है कि नहीं अंग्रेजी से ही जो रोजगार की मैं बात कर रहा था, रोजगार की भाषा, वो क्या सिर्फ अंग्रेजी ही हो सकती है, वो sanskrit नहीं हो सकती?
देखिए, एक तो रोज़गार की भाषा जो तिवारी जी ने बात की कि आपका वास्तुशास्त्र है और पुरोहितगिरी है, वो तो है ही है, परंतु आज थोड़ा सा उससे बड़ा सोचने की आवश्यकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर विश्व की सर्वश्रेष्ठ शोध, वैज्ञानिक शोध संस्थाएं sanskrit पर अध्ययन कर रही हैं तो हमें भी इसको प्रारंभ करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और क्यों ना एक कॉम्बिनेशन ऐसा बने कि एक कंप्यूटर का जो विशेषज्ञ है वो संस्कृत भी समझे, संस्कृत को ना केवल संस्कृत ना समझे, संस्कृत के व्याकरण को भी समझे और फिर उसको कंप्यूटर के अनुसार उसको अपनाने का प्रयास करे।
हम्म। हम्म। हाँ।
ये आने वाले समय में ये एक बहुत बड़ा बड़ी चुनौती हमारे लिए होने वाला है कि हम इसको करेंगे या कोई विदेशी जर्मनी या यूरोप में या अमेरिका में कोई करेगा, हमारे लिए बड़ी चुनौती होने वाली है।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
अगर हम अपने सामने ध्येय ये रखें कि पुरातन के आधार पर हम नवीन का निर्माण करें।
हम्म। हम्म।
पुरातन हमारे पास संस्कृत भाषा है, संस्कृत भाषा के पर आधारित बहुत बड़ा ज्ञान का भंडार है।
हम्म। हम्म।
उस भाषा और उस ज्ञान के भंडार के आधार पर हम एक सुंदर भविष्य की रचना करें जो कि प्रकृति के अनुकूल हो।
हाँ।
जैसा कि तिवारी जी ने कहा कि ऐसा भविष्य बनाने की आवश्यकता है जो प्रकृति का दोहन ना करे, शोषण ना करे, मगर प्रकृति के अनुसार चलता हुआ प्रकृति का पोषण करे।
हम्म। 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 हम्म।
और वो सारा ज्ञान जो है वो संस्कृत भाषा के माध्यम से हमारे प्राचीन ग्रंथों में उपलब्ध है।
हम्म। उपलब्ध है, बिल्कुल जी,
एक बहुत बड़ा कैरियर इस क्षेत्र में बनता है।
बन सकता है। लेकिन पी आर तिवारी जी, सवाल एक ये है कि संस्कृत की जब बात आती है तो लोग हमेशा यही कहते हैं कि ये पंडित पंडिताई की भाषा है या उसको बड़ी हेय दृष्टि से देखा जाता है। कई मतलब कई हेय दृष्टि तो नहीं कहेंगे इस भाषा के लिए, लेकिन एक पंडिताई या सिर्फ एक सीमित तौर दायरे में उसको रखा जाता है। हमें अब किस ओर आगे बढ़ना होगा, किस दिशा में आगे बढ़ने की जरूरत है कि इस लोगों की जो विचार है उसको बदलने की अब जरूरत किस दिशा में है?
आपका प्रश्न बिल्कुल सही और आदरणीय प्रोफेसर कोठियाला जी ने भी बात अपनी उसमें कही। एक मैं जो अभी का जो ट्रेंड है वो आपके सामने रखना चाह रहा हूँ।
हम्म।
जो जैसा आपने बताया नासा में भी संस्कृत पर वो चल रहा है।
हम्म।
अभी अपने देश में इस प्रकार के प्रयोग चल रहे हैं कि अभी तक कंप्यूटर की जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वो इंग्लिश होती है।
हाँ। हम्म।
अब जो उसमें चल रहा है कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ही संस्कृत होगी। उसके पीछे जो लॉजिक है सबसे बड़ा वो ये है, इंग्लिश में कई बार क्या होता है कि जो हम मैसेज देते हैं वो मैसेज यदि उनमें वर्ड्स आगे पीछे हो जाएं तो वो डिसरप्टेड, उसका उसका अर्थ बदल जाता है।
बिल्कुल।
संस्कृत एकमात्र ऐसी भाषा है कि जिनमें शब्दों को आगे पीछे भी रखा जाए तो उसका भावार्थ नहीं बदलता है।
हम्म।
नासा जो संस्कृत को उपयोग कर रहा है अपने मैसेज भेजने के लिए अंतरिक्ष में, उसका जो मूल कारण केवल यही है क्योंकि जो भी मैसेज भेजते हैं वहाँ जाके जम्बल्ड हो जाते हैं।
हाँ।
संस्कृत में यदि मैसेज भेजे जाते हैं तो उनको उसी रूप में पढ़ा जाता है जिस रूप में वो उद्देशित थे।
जी।
तो मेरा कहने का तात्पर्य ये है, अब संस्कृत जो होगी वो कंप्यूटर की भाषा होगी और कंप्यूटर में भी ये अंग्रेजी की तुलना में ज़्यादा सक्षम होगी।
हाँ। हम्म।
संस्कृत भाषा जो है एक तो ये जिसे कहते हैं ना संगीत, ये भाषा उस प्रकार की है, इसको बोलने से भी कई सारे लाभ उसमें से होते हैं।
हाँ। हाँ।
दूसरी चीज़ जो टेक्नोलॉजिकल चेंजेस जो हैं उनके अनुरूप भी अब संस्कृत सामने आ रही है।
हाँ।
और जैसा आपने कहा, आदरणीय कुठियाला जी ने ये वाली बात कही, ये वाली बात कि हमको ज़बरदस्ती नहीं करना है, बिल्कुल सही।
हाँ। हाँ।
हम संस्कृत को ऐसी भाषा बना रहे हैं कि जिसमें कि लोग ज़बरदस्ती जबर ज़बरदस्ती नहीं, वो उनकी प्राथमिकता बन जाएगी।
ललक जागे, इच्छा जागे उनकी उसको सीखने के लिए, प्राथमिकता बन जाएगी। लेकिन कुठियाला जी, मैं एक हमारे जो पुराने ग्रंथ हैं, जितने भी बड़े पुराने ग्रंथ हैं, जो हमारे पूजनीय ग्रंथ हैं, वो सब संस्कृत में हैं।
हम्म
हमारी संस्कृतियां सब जितनी भी सारी हैं, वेद पुराण सब संस्कृत में हैं।
हम्म।
उस अगर संस्कृत भाषा ऐसे कम होती अगर जाएगी तो उनको समझेंगे कैसे लोग, आने वाली पीढ़ियां वो कैसे उस बात को समझ पाएंगी, उनको उनका कैसे अध्ययन कर पाएंगी?
देखिए आदित्य जी, यूरोप और अमेरिका में 300 से अधिक विश्वविद्यालयों में संस्कृत पढ़ी पढ़ाई जा रही है।
हम्म। हाँ। हाँ।
केवल पढ़ी पढ़ाई नहीं जा रही, उस पर शोध भी चल रहा है।
हम्म।
हार्वर्ड विश्वविद्यालय में हजारों डॉलर्स, बल्कि लाखों डॉलर्स का एक प्रोजेक्ट है जिसमें संस्कृत के ग्रंथों को अंग्रेजी में अनुवाद करने वाले हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
क्योंकि विश्व को इस बात की अनुभूति हो गई है कि इन प्राचीन भारतीय ग्रंथों में बहुत ही मूल्यवान ज्ञान छुपा पड़ा है।
बिल्कुल।
और उसकी कुंजी जो है, उसकी जो चाबी है, वो संस्कृत है।
हम्म। हम्म।
इसलिए ये संस्कृत को जानना अनिवार्य हो चुका है।
हाँ।
एक बात और आपके सामने मैं रखूं कि अभी जो अनुवाद की बात चल रही है कि जो मशीनें अनुवाद करेंगी बंगला से हिंदी में या गुजराती से बंगला में, एक आम सहमति ये बनी है कि जिस भाषा से अनुवाद करना है उससे पहले संस्कृत में करेंगे और संस्कृत से फिर दूसरी भाषा में करेंगे, क्योंकि वो सबसे सरल और सहज है और सबसे अच्छी से वो अनुवाद जो होता है वो संस्कृत से अनुवाद किसी दूसरी भाषा में होता है।
हम्म। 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 जी। हम्म। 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 हम्म।
ये एक बहुत बड़ी खोज है, डिस्कवरी है, और ये संस्कृत भाषा को पुनः स्थापित करने के लिए केवल भारत में नहीं पूरे विश्व में स्थापित करने के लिए एक बहुत बड़ा बल, एक वरदान होने वाला है।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ, लेकिन तिवारी जी, आप तो चूंकि संस्थान से जुड़े हुए हैं, पतंजलि संस्कृत संस्थान से कई विद्यार्थी, कई शोधार्थी वहां पर आते होंगे। पिछले कुछ समय की अगर बात करें, संस्कृत को लेकर छात्रों में, विद्यार्थियों में रुझान कैसा है?
एक एक में जो धारणा संस्कृत के बारे में लोगों की है कि संस्कृत से यदि कोई अध्ययन कर रहा है तो वो कहीं मंदिर में या मठ में पूजा ही करेगा।
हम्म। हम्म।
इसको मैं आपके माध्यम से दूर करना चाहता हूँ।
हाँ।
मैं आपको ये बता बताता हूँ कि हमारे जो संस्कृत के माध्यम से कक्षा पास करते हैं उनमें से कई छात्र एमबीबीएस और बीएमएस करके और डॉक्टरी का कार्य कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
विदेशों में भी कई लोग गए हैं। एक चीज़। दूसरी चीज़, आयुर्वेद का यदि कोई आधार है आयुर्वेद के जितने सूत्र हैं वो संस्कृत में हैं।
हम्म। हम्म।
पूर्व समय में आयुर्वेद में क्वालिफाई करने के लिए संस्कृत एक अनिवार्य पेपर हुआ करता था।
हम्म।
उसमें से उसके पीछे कारण यही था कि वो व्यक्ति खुद उसके, उसको समझ सके आयुर्वेद के हिसाब से।
हम्म। हम्म।
तो ये चीज़ें जो हैं ये संस्कृत को जिसे कहते हैं जन जन की भाषा बनाने के लिए, न केवल जन जन की, जो आवश्यकता के अनुरूप बनाने के लिए, कि न केवल ये कि जैसे मैंने आपसे कहा कंप्यूटर के लिए प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होगी, यदि आप इंजीनियरिंग में हैं उसमें मैं आपको उदाहरण ये शेयर करना चाहता हूँ।
हाँ। हम्म।
भोपाल जो शहर है ये राजा भोज के समय पर वास्तु पर आधारित ही था पूर्ण रूप से।
हम्म। जी। हम्म।
इसमें स्थान थे कि बीच में ब्रह्म स्थान है इस तरीके से, और उन स्थानों की पूर्ति अल, अलग कारण अलग जगह हो जाने से कई बार उसमें जो परेशानियां उत्पन्न होती हैं।
हम्म। हम्म।
तो संस्कृत में जैसा कि प्रोफेसर कुठियाला साहब ने बताया कि कई सारी चीज़ें कोडेड फॉर्म में हैं। अभी ये समय है, यदि हम पश्चिम का अंधानुकरण करेंगे तो हम हमेशा उनसे पीछे रहेंगे।
हम्म।
यदि हम संस्कृत को फोर फ्रंट पर लेंगे यदि हम, तो हम निश्चय ही जो जैसा कि सोच है हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का कि विश्व का नंबर वन पे होगा, क्योंकि यदि हम संस्कृत से आगे बढ़ेंगे तो हम नंबर एक पर हैं, यदि हम अंग्रेजी से उसका अनुगमन कर रहे हैं तो हम निश्चित ही बाद में ही रहेंगे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हाँ। प्रोफेसर कुठियाला जी, हमने जो पुराने इतिहास को अगर उठा के हम देखें, जिस तरह से तिवारी जी बता रहे थे कि आयुर्वेद की शुरुआत संस्कृत में ही था, आयुर्वेद भी उस पर वहीं से वो बात आगे आई। उसके अलावा जो कई बड़े-बड़े आविष्कार जब इस दुनिया में हुए हैं तो वो आविष्कार करने वाले जो वैज्ञानिक थे उन्होंने भी संस्कृत में ही उन चीज़ों को उस, उस ज़माने में लिखा था, उस ज़माने में उसको सिग्निफाइज किया था। क्या, क्या कमी रह गई थी? मतलब इस बीच में ऐसा कौन सा दौर आया, इस बीच में कहाँ हमारे बीच में कुछ कमियां रह गई कि हम उस दौर को कंटिन्यू नहीं रख पाए?
देखिए, एक तो बड़ा स्पष्ट है कि लगभग 1200 वर्ष हम लोग गुलामी के काल में रहे, जब हम, हमें, हमें अपनी संस्कृति को बचाने का ही एक मुख्य समाज के लिए कार्य हो गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसमें बीच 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 में हम लोग हम लोगों को विस्मरण भी हुए और संस्कृत का विस्मरण भी उसी काल में हुआ।
हम्म। हम्म।
परंतु हमारे जो महापुरुष हुए उन्होंने संस्कृत को, इस संस्कृत के संदेशों को उस समय की भाषाओं में भी रखा।
हम्म। हम्म।
जैसे वाल्मीकि रामायण संस्कृत में, परंतु तुलसी रामायण अपनी आम आदमी के समझने वाली बोली में।
हाँ। हम्म। भाषा में, हम।
ये बहुत बड़ा एक वो है।
हम्म।
परंतु आज के समय जो हमारे सामने चुनौती है वो ये है कि हम संस्कृत के माध्यम से पुनः जो प्राचीन ज्ञान और विज्ञान था उसको आज के युगानुकूल प्रस्तुत कर सकने में हम पहल करें या कोई दूसरे देश पहल करके हमें वो देने वाले हैं।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हाँ।
ठीक है ना। तो केवल मात्र आयुर्वेद और योगा और वास्तुशिल्प ऐसा है, ऐसा नहीं है, टोटल एटॉमिक जो साइंस है वो sanskrit में हमारे ग्रंथों में उपलब्ध है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये जो बिजली इलेक्ट्रिसिटी का है वो सारा उपलब्ध है।
हम्म।
कई उदाहरण इस प्रकार के आते हैं कि ड्राई सेल की सबसे पहले रचना 2500 वर्ष पूर्व है और उसकी व्याख्या sanskrit में आती है।
हम्म। अच्छा।
और जो एक श्लोक है उसमें ये कहा गया है कि 100 कूपों की बिजली को पानी में डालिए और पानी में दो वायु बनेगी।
हम्म। हम्म।
हम सब जानते हैं कि पानी, बिजली को पानी में डालते हैं तो दो वायु बनती है, गैस बनती है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
उसमें लिखा है श्लोक में, एक वायु को जीवन वायु के रूप में प्रयोग करिए और दूसरी वायु को अपने वायुयान में ईंधन के रूप में प्रयोग करिए।
हम्म। हम्म।
तो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का स्पष्ट वहां पर इंडिकेशन आता है।
हम्म।
ये सब ज्ञान उपलब्ध है। इस ज्ञान को फिर से निकालना और आज की आवश्यकताओं के अनुसार प्रस्तुत करना ये sanskrit के माध्यम से ही होगा।
हम्म।
और जब धीरे-धीरे ये समझ हमें आ जाएगा कि sanskrit का ज्ञान होना अपने आप में एक बहुत अच्छा केवल कैरियर बनाने के लिए ही एक साधन नहीं है, परंतु उसके कारण से बहुत बड़ा सामाजिक और मानव हित भी होता है, तो sanskrit अपने आप लोगों में प्रचलित होगी।
हम्म। प्रचलित होगी बिल्कुल।
हाँ।
वक्त एक छोटे से ब्रेक का एक और हो गया है। ब्रेक के बाद लौटेंगे तो बात अध्ययन की होगी और विदेशों में sanskrit को लेकर जो काम चल रहा है उस पर बात होगी। जल्द लौट रहे हैं, आप बने रहिए हमारे साथ।
Live from Dharamshala on DD National on April 8, 5 to 8 p.m.
Represent Saksham Quiz Contest 2017. आज नॉर्थ जोन की बारी है। They are called Indian Nurturers. पहला क्वेश्चन आपके लिए। The greenhouse effect involves warming of Earth's surface.
Troposphere.
Troposphere is the correct answer. Congratulations.
PCRA presents Saksham quiz 2017। देखिए नॉर्थ जोन का जोनल फाइनल इस रविवार 2 अप्रैल सुबह 10 बजे सिर्फ DD national पर, देश का अपना चैनल।
माँ, मैं परदेश के लिए परसों का जहाज पकड़ रहा हूँ।
ना ना बेटा, मैं तुझे जाने नहीं दूंगी, मेरा जी घबरा रहा है।
तुझसे पूछकर ही तो जाने का फैसला किया था, अब क्या हो गया?
अरे वो सुखिया आई थी, बता रही थी उसका बेटा परदेश जाकर फंस गया, सोलह सोलह घंटे काम कराया और पगार दी आधी, पासपोर्ट भी रख लिया और पिटाई भी की। ना ना बेटा, मैं नहीं चाहती तेरे साथ ऐसा कुछ हो।
माँ, वो मूर्ख फर्जी एजेंट के जरिए चला गया होगा। मैं तो पूरी जांच पड़ताल करके जा रहा हूँ। मेरे एजेंट का नाम सरकारी सूची में दर्ज है, सारे कागज मैंने चेक करा लिए हैं। पासपोर्ट की कॉपी और एजेंट का नाम नंबर तेरे पास रखवा कर जाऊंगा। अपना काम भी अच्छे से सीख लिया है मैंने और थोड़ी बोली भी सीख ली है, इसलिए मैं नहीं फंसने वाला।
पर बेटा, तेरा कोई जानकार तो नहीं है वहाँ?
माँ, वहां भारत सरकार का दफ्तर है जिसे दूतावास कहते हैं। मैं जाते ही उनसे संपर्क करूंगा, तू बिल्कुल फिक्र मत कर और मुझे खुशी खुशी भेज।
जी हां, परदेश में नौकरी पाओ तो सुरक्षित जाओ, प्रशिक्षित जाओ। जाते ही भारतीय दूतावास से संपर्क करो। परदेश में आपका दोस्त भारतीय दूतावास।
केमिस्ट्री लिखी है।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। बात हो रही है sanskrit की, sanskrit कैसे बने जन जन की भाषा। हमारे साथ दो खास मेहमान हैं। हमारे साथ ब्रजकिशोर कुठियाला जी हैं, आप कुलपति हैं माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय के साथ साथ हमारे साथ पी आर तिवारी जी हैं, आप निदेशक हैं महर्षि पतंजलि sanskrit संस्थान से। पी आर तिवारी जी, मैं अध्ययन की अगर बात करूं, चूंकि हमेशा ये बात आती है कि जो विषय हैं उन विषयों को sanskrit में लाया जाए, उस भाषा में लेकर आया जाए। माखनलाल चतुर्वेदी पत्रकारिता ने भी काफ़ी प्रयास किए हैं उस ओर भी। मैं अगर अध्ययन की बात करूं, चाहे इंजीनियरिंग की पढ़ाई हो, चाहे मेडिकल की पढ़ाई हो, हाल के दिनों में हम देख पा रहे हैं कि ये हिंदी की भाषा में तो अब धीरे धीरे आ रहा है, लेकिन sanskrit से अभी भी दूर है।
हाँ, आपका प्रश्न सही है। इस बार अभी तक क्या था कि जो पुराने हमारे ग्रंथ हैं, उन ग्रंथों के आधार पर जो अलग-अलग कक्षाएं हैं उनकी टेक्स्ट बुक तैयार की जा रही हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी जो हमारा एस सी आर टी है,
हम्म।
State Council of Education Research and Training, वो इस पर काम कर रही है।
हम्म।
करीब छप्पन पुस्तकें जो एक से बारह के बीच की हैं sanskrit माध्यम की, वो लिखी जा रही हैं, जिनमें विज्ञान, भौतिक विज्ञान इनसे संबंधित भी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये जो मूल अंतर जो रहेगा आधुनिक और उसमें, वो ये रहेगा, ये वाली पुस्तकें जो होंगी वो शुरू की जाएंगी sanskrit का जो हमारा प्राचीन ज्ञान है वहाँ से।
हम्म।
जैसे हम रसायन शास्त्र यदि प्रारंभ करेंगे तो कणाद से प्रारंभ करेंगे, उसमें से कणाद से प्रारंभ करेंगे, जो ये बताएगा कि ये जितनी भी आप, चाहे आप हाइड्रोजन का नाम लें, ऑक्सीजन का नाम लें, ये ऐसा नहीं था अज्ञात थी, ये सब उनको ज्ञात थी, उनके बस उनके नाम जो थे वो अलग थे।
हम्म। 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 हम्म।
और कई बार उनकी गणनाएं जो हैं वो हमसे आज से बेहतर होती है। आप हनुमान चालीसा में जैसे देखेंगे उसमें दिया हुआ है कि सूर्य की दूरी कितनी है, और वो आज भी आप निकालेंगे, नासा ने भी उतनी ही दूरी निकाली है जितनी हनुमान चालीसा में लिखी हुई है उसमें से।
हम्म। हाँ।
तो ये चीज़ें जो हैं हम उस पर लगातार प्रयास, पुस्तकों पर इस बार प्रयास कर रहे हैं। एक दो वर्ष में एक मैं और आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ जो चीज़ कि अभी तक हमारे 29 जिलों में केवल संस्कृत माध्यम के विद्यालय थे।
हम्म।
इस बार वो बढ़कर करीब 35 जिलों में हमारे संस्कृत के विद्यालय हैं।
हम्म। हाँ।
दूसरा, बालिकाओं के लिए एक आवासीय विद्यालय संस्कृत माध्यम का वो प्रारंभ किया जा रहा है।
हाँ।
एक और जो महत्वपूर्ण बात है, अब चूंकि चलन नर्सरी का है इस तरीके का, तो ये चलन हमारे यहाँ पूर्व से था, तो हम उस प्रकार के उदय, उस प्रकार की कक्षाएं प्रारंभ कर रहे हैं जिनमें पुस्तकें नहीं होंगी, पर वो बच्चे को जो ज्ञान उन पा-, पाँच वर्ष के पहले जो देना है उस तरीके से ज्ञान की पूरी व्यवस्था रहेगी।
हम्म। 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 हम्म।
उस प्रकार की उनको अलग-अलग कक्षाओं के नाम दिए गए एल के जी यू जी के स्थान पर, प्रवेश है, उदय है, इस प्रकार से, जिनमें बच्चों की जो मूल क्षमता है, एक्सप्रेशन की है अलग से, उसमें से उसकी सोचने की है, रिएक्ट करने की है, तो इनको प्रारंभ से ही पाँच वर्ष के पूर्व उनको बढ़ाने का कार्य किया जाएगा।
हाँ। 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 हम्म। हम्म। कुठियाला जी, संस्कृत संस्कृति की भा-, संस्कृति बताती है, संस्कृत भाषा कुटुंब की बात करती है, पूरा समाज एक कुटुंब है, पूरा ब्रह्मांड एक कुटुंब है। आपको लगता है आज जिस तरह से भारतवर्ष में या हम समाज की बात करें तो कई विच्छेद हो रहे हैं, परिवारों में विच्छेद हो रहे हैं, समाज में कई कुरीतियां आगे बढ़ रही हैं, क्योंकि स-, माना यह जाता है कि संस्कार, अ, परिवार से ही मिलते हैं, बचपन से ही बच्चों में दिए जाते हैं। और आज हम जब देखते हैं कि बच्चे जब स्टडीज़ में आते हैं, स्कूली शिक्षा में आते हैं, तो वो संस्कृत तो छोड़िए, वो या तो जर्मन भाषा की तरफ अपना रुख करते हैं या किसी फ्रेंच भाषा की तरफ अपना रुख करते हैं, वो सीखते हैं और माँ बाप भी उस, उनको प्रोत्साहित करते हैं। क्या अब ज़रूरत है, अगर संस्कृत पर जोर दिया जाता है तो जो समाज में विकृतियां पैदा हो रही हैं, परिवारों में जो विच्छेद हो रहे हैं, संस्कृति को लोग कम जान पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, वो ये भाषा वहां तक लेके जाएगी लोगों को?
देखिए, जैसे मैंने पहले कहा कि उपनिवेशवाद के हम एक शिकारी रहे और राजनीतिक स्वतंत्रता हमें मिली, अभी मानसिक स्वतंत्रता हमें अपने को प्राप्त करनी है, जिसकी प्रक्रियाएं प्रारंभ हो चुकी हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जब इस उपनिवेशवाद प्रवृत्ति से हम निकल जाएंगे तो हमको ये समझ आने लगेगा कि हमारे लिए श्रेष्ठतम क्या है।
हम्म। हम्म।
और जब ये श्रेष्ठतम हमारे सामने स्पष्ट रूप से आ जाएगा तो उसको प्राप्त करने की हमारी एक संकल्प की शक्ति जो है वो बढ़ जाएगी और हम उसको प्राप्त कर लेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उसमें संस्कृत है। अब आप, आपको ध्यान में होगा कि कई संस्थाएं ऐसी है जो केवल मात्र संस्कृत और भारतीय संस्कृति के उत्थान पुनरुत्थान के लिए लगी हुई हैं।
हम्म।
संस्कृत भारती एक संस्था है जो बड़ी साधारण तरीके से सब लोगों को संस्कृत बोलने और लिखने और पढ़ने का ज्ञान निःशुल्क देती है।
हम्म। हाँ।
हजारों लाखों लोग इससे लाभान्वित होकर आज संस्कृत सीख करके और फिर संस्कृत बोलने और लिखने के लिए तत्पर हो रहे हैं।
हम्म।
इस प्रकार से एक प्रक्रिया चली है, उसको गति मिली है। आपके इस कार्यक्रम से उसको और गति मिलेगी और, और लोगों को लगेगा कि हमको संस्कृत भाषा सीखनी चाहिए, गंभीरता से सीखनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
आपके ध्यान में शायद तिवारी जी ये भी होगा कि महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में और तमिलनाडु में कुछ गांव ऐसे हैं जहां केवल मात्र संस्कृत में ही संवाद होता है, ना तो स्थानीय भाषा में होता है ना इंग्लिश हिंदी में होता है, वो केवल मात्र संस्कृत में ही आपस में बातचीत करते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ, हाँ। हाँ।
इस प्रकार से एक संस्कृत का ज्ञान, संस्कृति का उसके माध्यम से ज्ञान बढ़ता जाएगा और फिर एक बार फिर से लगता है कि जो नेतृत्व विश्व को भारत ने देना है, संस्कृत और भारतीय संस्कृति उसका माध्यम बनेगी।
हाँ। बनेगी। लेकिन पी आर तिवारी जी, मैं आज थोड़ा पढ़ रहा था संस्कृत के बारे में, मैंने एक जगह और ये भी पढ़ा कि संस्कृत भाषा का जब हम प, प, बोलते हैं, उसका उच्चारण करते हैं संस्कृत का, तो हमारे जुबान, हमारे मुंह में जो जितनी भी मांसपेशियां हैं, नसें हैं, वो दुगनी या तिगनी तो उस पर तीव्रता से काम करती हैं जो हम दूसरी भाषाओं में उच्चारण में करते हैं। ये ये भी दर्शाता है कि साइंटिफिकली जो पुराने कालों से जो हम देखते रहा देख, देखते आए सारी चीज़ें, सनातन काल की बात की जाए और भी पुराने उसकी बात की जाए, तो कहीं ना कहीं चीज़ें संस्कृत का एक साइंटिफिक महत्व भी रहा है चीज़ों में।
आपका कहना बिल्कुल सही है। मैं छोटे से उदाहरण के साथ आपकी बात को स्पष्ट करता हूँ। ओम शब्द है, ओम ओम एक अक्षर है छोटा सा, और उस अक्षर को यदि आप बोलते हैं और आप शरीर की क्रियाओं पर यदि ध्यान देंगे तो वो बिल्कुल ऐसा पेट से लेकर एकदम जहां हमारा ब्रह्मांड है, पूरा सिर है, वहां तक उसकी ध्वनि पहुंचेगी और पूरी जो ऊर्जा है उस प्रकार से निकलती है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ओम शब्द का जब वो जो आविष्कार जब भी किया होगा संस्कृत भाषा में उन्होंने, तो उस समय इन सब चीज़ों का ध्यान रखा गया था।
हम्म। हम्म।
महर्षि पूर्व में जब उन्होंने इन चीज़ों का आविष्कार किया, आविष्कार ही कहूँगा मैं इस चीज़ को, तो उन्होंने पूरे प्रकृति के साथ एक सामंजस्य रखा था।
हम्म।
उन्होंने कहा था बोलना केवल फालतू की चीज़ ना हो, बोलने का मतलब बोलने में ही कई सारी बातें पूरी हो जाएं।
हाँ। हम्म।
इसीलिए संस्कृत में जो भाषा है वो प्रकृति के साथ जोड़ती है और शरीर को भी उसी प्रकार से सुरक्षित रखती है।
हम्म। हम्म।
जैसा आपने कहा मांसपेशियां, तो ये मैंने आपसे पहले भी ये वाली बात कही कि ये एक संगीतमय भाषा है कि ज़्यादातर आपको हम इस प्रकार के उपयोग, माँ का उपयोग उसमें होगा।
हाँ। हाँ।
और आप देखिए माँ का उपयोग संस्कृत में आपको ज़्यादा मिलेगा और माँ शब्द जो है उससे बड़ा शब्द कोई नहीं है, क्योंकि वो अपने जिसे माँ शब्द का भी जो आविष्कार हुआ होगा इसीलिए हुआ होगा क्योंकि वो सबसे ज़्यादा करीब है हमारी हमारे उत्पत्ति के।
हाँ। हम्म। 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 उत्पत्ति के लिए जी।
ऐसा एक रिसर्च, कई बार रिसर्च ये बात को सिद्ध कर चुकी है कि संस्कृत बोलने से अपने आप प्राणायाम होता है।
हाँ। अच्छा।
संस्कृत के बोलने से आप जो प्राणायाम करते हैं वो संस्कृत के बोलने से स्वयं प्राणायाम होता है, अनुलोम विलोम सब कुछ होता है उसमें।
हम्म। हम्म। सारे प्राणायाम उसमें शामिल हैं।
जी जी।
लेकिन प्रोफेसर कुठियाला जी, लगातार हम देखते हैं भारत में खासतौर से जो हमारी भाषाएं हैं, हिंदी है, संस्कृत है, इनको लेकर खूब प्रयास किए जाते हैं, बड़े-बड़े कार्यक्रम हमारे देश में होते हैं, विदेशों में भी हम देखते हैं कई बार भारत की तरफ से कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं, लेकिन एक बात उसमें यही निकल कर आती है। पिछले साल बात की जाए तो विश्व हिंदी सम्मेलन भारत में हुआ था, माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय भी उसमें शामिल था। एक बात आई थी कि हम अपनी भाषा को गर्व से बोलें, हिंदी को हम गर्व से बोलें। विदेशों में भी हम देखते हैं जो जर्मन होता है या फ्रेंच होता है वो अपनी भाषा को गर्व से बोलता है और दूसरी भाषा को इतनी जल्दी अडॉप्ट नहीं करता। लेकिन भारत में हमने वो चीज़ देखी कि वो गर्व करने वाली बात थोड़ी कम होती है। कितना वक्त और लगेगा, कहाँ कमी रह रही है कि लोग उस बात को समझें कि हाँ हमारी भाषा जो है हमें उसको गर्व करना चाहिए और उस पर पहले बात करने की ज़रूरत है।
देखिए, ये तो सारा जो है वो लॉस ऑफ मेमोरी का केस है।
हम्म।
हम लोग भूल गए कि हमारे पास क्या है।
हाँ।
जब हम उस खजाने को समझ लेंगे, संस्कृत का महत्व समझ लेंगे, गर्व करना कोई कहने की बात नहीं है, गर्व तो होगा।
हम्म। हाँ। हाँ।
जब हम संस्कृत को पहचान लेंगे, अपनी संस्कृति को पहचान लेंगे, अपनी हिंदी को पहचान लेंगे तो हमें गर्व होगा।
हम्म।
और अगर गर्व होगा तो हम फिर उसी का उपयोग भी राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तरों पर भी करेंगे।
हाँ।
और खुशी की बात यह है कि ये प्रयास प्रारंभ हो चुके हैं और बहुत तेज गति से आगे चल रहे हैं।
हाँ। हाँ।
बहुत शीघ्र ही आपने कहा कब होगा, तो मेरा उसके बारे में मुझे ये कहना है कि बहुत शीघ्र होगा, बहुत ही शीघ्र होगा।
हाँ। यही प्रयास है, यही प्रयास है।
ये प्रयास है, इससे और बड़े बड़े प्रयास करने पड़ेंगे, सब संस्थाओं को मिलकर करने पड़ेंगे और बहुत शीघ्र ही जो संस्कृत जो है वो मेरे और आपके बोलने की भाषा बनेगी।
हाँ। जी। बनेगी, बिल्कुल। बहुत बहुत धन्यवाद करेंगे आप दोनों मेहमानों का। दरअसल वक्त हमारे पास कम है। तिवारी जी आपका भी, कुठियाला जी आपका ही बहुत बहुत धन्यवाद, आप स्टूडियो में आए।
नमस्कार, धन्यवाद।
फिलहाल हमारे इस खास कार्यक्रम में इतना ही, दीजिए इजाजत, अगले हफ्ते फिर हाजिर होंगे किसी नए विषय के साथ। नमस्कार।